नमस्ते बच्चों, आज की इस वीडियो में हम Humayun के बारे में अध्ययन करेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हमने Humayun के प्रारंभिक जीवन, उसके गुजरात एवं शेर खां के साथ संघर्ष का अध्ययन किया था। अब हम इस वीडियो में चौसा की लड़ाई का अध्ययन करेंगे। Humayun ने अपनी सेना के दो टुकड़े किए। एक टुकड़ी का नेतृत्व अपने भाई अस्करी को सौंप दिया और आगे आगे चलने को कहा। दूसरी टुकड़ी का नेतृत्व स्वयं कर रहा था, जिसे कुछ लेकर कुछ मील पीछे पीछे चला। मुंगेर पर ये दोनों भाग पुनः मिल गए और अनुभवी अधिकारी को उचित सलाह के बिना विरुद्ध Humayun ने गंगा के दक्षिण तट को पार करके आगरे आगरा वाली ग्रांड टक रोड ग्रांड ट्रंक रोड पकड़ ली। यह भयंकर भूल थी। यद्यपि Humayun को अच्छी सड़क का सहारा मिल गया था, किंतु वह मार्ग दक्षिण बिहार में होकर निकलता था, जो शेर खां के प्रस्ताव और अधिकार में था। सतर्क अफगानी जासूस मुगल सेना की गतिविधि के समाचार शीघ्रता से अपने शासक शेर खां के पास पहुंचाते रहे थे। Humayun की इस भूल के कारण शेर खां ने उससे खुल्लम खुल्ला मुठभेड़ करने का निश्चय कर लिया। बादशाह ग्रांड ट्रंक रोड पर भी आगे न बढ़ सका और वर्तमान भोजपुर जिले के अंतर्गत बिया नामक स्थान के समीप पहुंचकर उसने उत्तरी किनारे पर गंगा पार करनी पड़ी। जैसे ही वह कर्मनाशा नदी से थोड़ी दूर पर स्थित चौसा नामक स्थान पर पहुंचा, उसे समाचार मिला कि शेर खां भी पास ही में आ चुका पहुंचा है। Humayun के अधिकारियों की राय थी कि कई दिनों की लंबी यात्रा से थके आए अफगानियों पर तुरंत आक्रमण करना अधिक लाभप्रद होगा, किंतु उसने मूर्खता से प्रस्ताव ठुकरा दिया और निश्चय किया कि दक्षिण की ओर नदी को फिर पार किया जाए और वहां पहुंचकर एकदम आक्रमण करने के बजाय कुछ समय तक इंतजार किया जाए। मुगलों की इस देरी से शेर खां को अपने शिविर को को सुदृढ़ करने और अपने सैनिकों को आराम देने का पर्याप्त समय मिल गया। उसके झंडे के नीचे अफगान सैनिकों की बड़ी फौज एकत्रित हो गई। इसके विपरीत Humayun को अपने भाइयों से कोई सहायता प्राप्त नहीं हुई। हिंदाल आगरे में प्रत्यक्ष रूप से एक राजा की तरह कामकाज कर रहा था और अस्करी के दिल में भी राज विद्रोह की भावना काम कर रही थी। Humayun को बहुत से सैनिक बीमारी, कठिनाई तथा शत्रु के भय से उसे छोड़कर चले गए। अब बचाव कोई रास्ता नहीं था। शेर खां ने आगे वाली सड़क की नाकेबंदी कर दी। इस प्रकार जब वह युद्ध युद्ध द्वारा ही उसका झगड़ा हो सकता था। दोनों ओर की सेनाएं एक दूसरे का सामना किए हुए तीन महीने तक पड़ी रहीं, किंतु किंतु किसी ओर से भी आक्रमण का शीघ्र नहीं करने की नौबत नहीं आई। शेर खां जानबूझकर देर कर रहा था, क्योंकि उसके अनुसार बरसात का मौसम मौसम आ जाने से मुगल सेना बड़ी मुसीबत में पड़ सकती थी। यह वर्षा ऋतु का पूरा पूरा लाभ उठाना चाहता था उठाना चाहता था।
ले, इसी बीच बंगाल में वर्षा ऋतु आरंभ हो गई। Humayun की सेना में महामारी फैल गई और वापसी का सफ़र Humayun के लिए अत्यंत कठिन हो गया। रास्ते में उसे बार बार अफगानों द्वारा परेशान किया गया और उनके छापामार युद्ध पद्धति से Humayun के सैनिकों का मनोबल भी टूट गया। ऐसी परिस्थिति में शेर खान ने चौसा के स्थान पर Humayun का रास्ता रोक लिया। एक लंबे समय तक दोनों सेनाएँ आमने सामने पड़ी रही, लेकिन Humayun ने युद्ध में पहल नहीं की। यह Humayun की भूल थी क्योंकि उसने शेर खां को अपने ऊपर पहला प्रहार करने का मौका प्रदान किया। चौसा के मैदान में शेर खां की विजय कोई आश्चर्य की बात नहीं थी, क्योंकि उसने एक योग्य और कुशल सेनानायक होने का परिचय दिया था। अगले वर्ष कन्नौज के युद्ध में उसने Humayun को फिर हरा दिया। अब उसने दिल्ली पर अधिकार करके खुद को शासक घोषित किया। इसी के साथ भारत में मुगल सत्ता का अंत और अफगान राज्य की स्थापना हुई। Humayun की असफलता को यदि ध्यानपूर्वक देखा जाए तो स्वीकार करना होगा कि वह न केवल शेर खां का विरोधी अपने संघर्ष में असफल रहा, बल्कि जबकि अपने अन्य प्रतिद्वंदियों को उसने निश्चित रूप से पराजित किया। इसलिए Humayun की असफलता के लिए केवल उसकी तथाकथित अयोग्यता के को ही कारण नहीं माना जा सकता। अपने प्रतिद्वंदियों के विरुद्ध उसने अपनी योग्यता का निश्चित रूप से परिचय दिया। Humayun की वास्तविक घटना यह थी कि उसे एक ही समय में दो प्रबल प्रतिद्वंदियों का सामना करना पड़ा, जो कि उसके राज्य के दो छोर पर स्थित थे, पश्चिम और पूर्व में। भौगोलिक बाधाओं के कारण संचार तथा आवागमन की सुविधा के उपलब्ध न होने के कारण एक ही समय में दोनों समस्याओं का समाधान कठिन था। जब वह पश्चिम भारत में व्यस्त था, तब पूर्वी भारत में शेर खान ने अपनी शक्ति में वृद्धि कर ली। इसके अतिरिक्त Humayun के संबंधी भी उसके प्रति असहयोग की नीति अपनाए हुए थे। अस्करी, हिंदाल और कामरान तीनों ने ही इस विषम परिस्थिति में उसके साथ विश्वासघात किया और ऐसी परिस्थिति में Humayun की असफलता पूर्व निश्चित थी। इसलिए Humayun के तथाकथित व्यक्तिगत दोषों की तुलना में उसके समक्ष प्रस्तुत समस्या और प्रतिकूल परिस्थितियों को उसकी असफलता का मुख्य कारण माना जा सकता है। Humayun की पराजय के साथ ही मुगल वंश की सत्ता का कुछ समय के लिए अंत हो गया और शेरशाह द्वारा स्थापित नया वंश सूर वंश 1555 ईस्वी तक भारत में सत्तारूढ़ रहा। इसमें प्रथम पाँच वर्ष पंद्रह चालीस से पैंतालीस शेरशाह ने शासन किया। शेष काल में इस्लाम शाह का शासन रहा। विजय, जिसकी मृत्यु पंद्रह सौ चौवन के पश्चात उत्तराधिकार के संघर्ष ने सूर्यवंशी सत्ता का अंत कर दिया। अब हम Humayun की असफलता के कारणों की समीक्षा करेंगे, क्योंकि कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि Humayun जीवन पर लड़खड़ाता, जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए इस दुनिया से कूच कर गया। कई बार इस टाइप से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Humayun की अगर असफलता के कारण देखें तो एक तो सबसे पहला कारण उसका था कि उसने अपने जो भाई थे उनमें साम्राज्य का विभाजन कर दिया था, जो उसकी अदूरदर्शिता का परिचय दिया। उसने कामरान को और काम, कामरान को काबुल और कांधार, अस्करी को संबल तथा हिंदाल को अलवर और मेवात के प्रदेश दे दिए। शीघ्र ही कामरान ने पंजाब और हिसार फिरोजा पर भी अधिकार कर लिया।
इस तरह का जो विभाजन उसके द्वारा किया गया, उससे राज, राज्य की एकता छिन्न भिन्न हो गई तथा राज की आय में कमी हो गई। दूसरा जो है, Humayun द्वारा जो हालाँकि उसे जो है रिक्त राजकोष ही मिला था, परंतु उसके बावजूद उसने दावतों, भोग विलास और रंगरेली में बहुत ज़्यादा नष्ट कर दिया। इसके अलावा उसे भोग विलास और रंगरेली में समय नष्ट करता था, वह विलास प्रिय शासक था। गुजरात की विजय के बाद में मांडू में रंगरेली में व्यस्त हो गया था तो गुजरात की शासन व्यवस्था को सुदृढ़ बनाने का प्रयास नहीं किया। परिणाम से गुजरात में मालवा में अव्यवस्था फैल गई और बहादुर शाह को शीघ्र ही गुजरात तथा मालवा पर पुनः अधिकार करने का अवसर मिल गया। इसी प्रकार जो बंगाल की राजधानी गौड़ पर अधिकार करने के बाद भी उसने ऐसा ही किया। इसके अलावा जो है Humayun के समझने में यह असमर्थ था कि बहादुर शाह शेरशाह से एक में एक ऐसा समझौता हो गया था जब Humayun उनमें से एक के विरुद्ध प्रस्थान कर दूसरा अपनी शक्ति का संगठित करता और Humayun के मार्ग में कठिनाई उत्पन्न कर देता था। अतः जब जब Humayun एक के विरुद्ध अपनी सेना लेकर पहुँचता था तो दूसरा उसका विरुद्ध झंडा खड़ा कर देता था और इस वजह से वह किसी दोनों में से किसी का भी एक मतलब पूर्ण रूप से दमन नहीं कर सका। इसके अलावा जो प्रजा की सद्भावना में सहयोग जो है Humayun को प्राप्त नहीं हुई थी, क्योंकि क्योंकि जो है उस, इस वजह से क्या, क्योंकि जनता जो है Humayun तथा मुगलों को विदेशी आक्रांता समझती रही तथा संकटपूर्ण अवसरों पर Humayun को अपने प्रजा से सहयोग प्राप्त नहीं हुआ। इसके अलावा Humayun द्वारा जो गुजरात के मालवा के शासक बहादुर शाह के प्रति दोषपूर्ण नीति अपनाई गई थी, उसने बहादुर शाह की शक्ति को कुचलने में अनेक अवसर मिले, परंतु उन्होंने अवसरों का पूर्ण रूप से जो है लाभ नहीं उठाया। जैसे जब उसने चित्तौड़ के दुर्ग पर घेरा डाला हुआ था, उस समय बहादुर शाह पर आक्रमण कर, न करके Humayun ने भारी भूल की और ऐसा करके वह उसकी शक्ति का दमन नहीं कर सका और इसी के साथ वह राजपूतों का सहयोग भी नहीं प्राप्त कर सका। इसके अलावा शेरशाह के प्रति जो Humayun की नीति, जो दोषपूर्ण नीति थी, उसने 1532 में शेरशाह को चुनार के दुर्ग में घेर तो लिया था, परंतु उसकी शक्ति को पूरी तरह से कुचलने में वह असफल रहा और उसने चुनार का दुर्ग शेरशाह को सौंप के एक बहुत बड़ी गलती की। यदि वह इसी समय शेरशाह की शक्ति को कुचल देता तो उसे जो प्रबल शक्तियों से उससे मुक्ति मिल सकती थी। इसके अलावा जो उसने पंद्रह सौ में चुनार के किले को जो जीता, उसके बाद छः महीने का जो बहुमूल्य समय वह नष्ट कर दिया और चुनार किले को जीत लेने में भी उसे कोई विशेष लाभ नहीं मिला। इसके अलावा चौसा और कन्नौज की लड़ाई में Humayun द्वारा जो भूल की गई वह भी एक उसकी बहुत बड़ी गलती थी। Humayun चौसा पहुंचकर तीन महीने तक जो है ऐसे ही बैठा रहा और शेरशाह पर तुरंत आक्रमण नहीं किया। इससे शेरशाह को जो है अपनी सैन्य शक्ति सुदृढ़ करने का अवसर मिल गया। चौसा की लड़ाई में पराजित होने जाने के बाद उसने कन्नौज से लेकर बनास तक के प्रदेशों को अफगानों से छीनने का प्रयास नहीं किया। कन्नौज के युद्ध के पूर्व ही Humayun लगभग डेढ़ महीने तक ऐसे ही रहा, निष्क्रिय पड़ा रहा। उसने नीचे स्थान, जो नीचा स्थान था उस पर अपना सैनिक शिविर बनाया। इस वजह से भयंकर बरसात हुई, उसमें Humayun के सैनिक शिविर में पानी भर गया। इसका शेरशाह ने लाभ उठाया और मुगलों पर अचानक धावा बोल दिया। इसके अलावा Humayun द्वारा जो विवेक उदारता दी गई वह उसके जो है पतन का कारण रही। उसने जो है अपने जो उदारता का परिचय देते हुए अपने शत्रुओं को बार बार क्षमा कर दी है, उसकी भूल थी। इस वजह से जो उसके जो विद्रोही थे उनके हौसले बढ़ गए और जिससे Humayun को भीषण कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। Humayun में कुशल नेतृत्व के गुणों का अभाव था, अतः वह अपने अमीरों, सेनापतियों, अधिकारियों, सैनिकों एवं अनुशासन पर अनुशासन एवं नियंत्रण नहीं रख सका। उसने अपने सैनिकों में विजय प्राप्ति के लिए उत्साह उत्पन्न करने की क्षमता का अभाव था। कन्नौज के युद्ध के अवसर पर अनेक मुगल सरदार शेरशाह की शक्ति से भयभीत होकर Humayun के साथ छोड़कर भाग गए। Humayun के चारित्रिक दोष भी उसकी पतन के कारण रहे। वह आलसी और निष्क्रिय था, उसमें चरित्र बल का दृढ़ संकल्प का अभाव था। वह किसी भी कार्य को पूरा करने के पहले ही दूसरे कार्य को आरंभ कर देता था। वह शत्रु को पूर्ण रूप से कुचलने के पूर्व ही दूसरी ओर मुड़ जाता था। स्वभाव से दयालु होने के कारण वह विद्रोही को कठोर दंड देने की बजाय उन्हें क्षमा कर दिया करता था। वह छोट थोड़ी सी विजय प्राप्त करके भोग विलास में डूब जाया करता था। Humayun की भाग्यहीनता भी कुछ इतिहास का उसको असफलता कारण बताते हैं। जैसे तारदी बेग में सहायता प्राप्त करने में अस्कर की विफलता तथा उत्तर भारत के यात्रा के पक्ष में शहजादा का दुर्भाग्यपूर्ण निर्णय गुजरात और मालवा में मुगलों की पराजय कारण बना। बंगाल का महमूद शाह कुछ महीनों तक शेरशाह को नहीं रोक पाया, जिस कारण पूर्वी राजनीतिक रंग ही बदल गया और Humayun पर वह मुसीबतें आ पड़ी जिनकी उसे आशंका नहीं थी। इसके अलावा मई मास के मध्य में ऋतु के विपरीत मूसलाधार वर्षा से कन्नौज में उसका डेरा जल से भर गया, जिस कारण उसके रण संबंधी कठिनाइयाँ बढ़कर उसके हार का प्रमुख कारण बनी। इसके अलावा जो Humayun की असफलता के लिए उसके भाई और संबंधी भी जिम्मेदार थे। Humayun के भाई कामरान और अस्करी ने संकटपूर्ण अवसरों पर Humayun का साथ नहीं दिया, उसे अनेक बार हानि पहुंचाई। Humayun को सहायता और सहयोग देने की अपेक्षा उन्होंने उसके मार्ग में अनेक बाधाएँ उत्पन्न की। इससे Humayun को भीषण कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। इसके अलावा बहादुर शाह तथा शेर शाह जो है Humayun के प्रबल जो प्रतिद्वंदी थे, उन्हें अफगानों का प्रबल समर्थन प्राप्त था। शेर खां एक कुशल सेनापति था, वह Humayun की अपेक्षा सैन्य संचालन में अधिक निपुण था और अपने शत्रुओं के कमजोरों को जल्दी भाप लेता था और उसके अकॉर्डिंग ही वह अपनी रणनीति बनाता था।
इसके अलावा जो Humayun के अनेक अमीर अधिकारियों ने संकट काल में उसे धोखा देकर उसकी स्थिति को और दयनीय बना दिया। हिंदू बेग ने शेर खां के विरुद्ध झूठी सूचना देकर Humayun के साथ विश्वासघात किया। Humayun ने शेर खां से संधि वार्ता करने के लिए शेख खलील नामक दूत को भेजा था। उसने शेर खां को Humayun की सैनिक और आर्थिक दुर्बलताओं से अवगत कराया और शेर खां को Humayun पर आक्रमण करने का परामर्श दिया। चौसा और कन्नौज के युद्धों में भी Humayun के अमीरों और सेनानायकों ने उसे धोखा दिया और उसका साथ छोड़कर भाग गया। इतिहासकार लेनपुन का कथन है कि Humayun जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए इस दुनिया में कूच कर गया। लेनपुन का कथन सही प्रतीत होता है। Humayun की मृत्यु पुस्तकालय के सीढ़ियों से गिरकर फिसल जाने से हुई। इसी प्रकार Humayun का समस्त राजनीतिक जीवन में ठोकर खाकर फिसल जाने, विजय और पराजय पाने की एक मार्मिक कहानी है। अपनी चारित्रिक दुर्बलताओं, विषम परिस्थितियों तथा प्रबल प्रतिद्वंदियों के कारण Humayun ऐसा शासक सिद्ध हुआ जिसने जीवन भर कदम कदम पर ठोकरें खाई, परंतु फिर भी वह नहीं संभला। यदि उसके जीवन में गिरने फिसलने कोई संभावना हुई तो वह अवश्य गिरा और फिसला। ऐसा प्रतीत होता है गिरना, फिसलना, भूल करना, पराजित होना, असफल होना उसका स्वभाव बन चुका था। हम उसके जीवन की घटनाओं पर दृष्टि डालें तो हमें निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि वह राज्यारोहण के बाद कदम कदम पर लड़खड़ाया तथा जीवन भर लड़खड़ाता रहा। उसमें अदूर उसने अदूरदर्शिता से अपने साम्राज्य का विभाजन कर दिया, अपनी विजयों को संगठित नहीं किया और दावतों तथा रंगरलियों में अपना बहुमूल्य समय तथा धन नष्ट किया। परंतु उसने अवसर का लाभ उठाकर अपने शत्रु को पूर्णतः कुचलने कुचलने का प्रयास नहीं किया। इसलिए लेनपुन का कथन सही उचित लगता है कि Humayun जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए इस दुनिया से कूच कर गया। धन्यवाद।